असलाम वालेकुम गाईज, विलकम बैक टू माई चाइनल, आप देखने हैं अपने चाइनल वफा हैंडवर, तो आज हम आस्तीन पे डिजाइन बनाएंगे, और आज हम अभी ये भी देखेंगे कि ये आस्तीन जो हमारी कितने इंची की है, और हम कितनी इस पे बेसलाइन बन इसके बनाएंगे, तो मैं पहले दिखा देती हूं, कितनी इंची की है, ये आठ इंच की इसकी साइज है, अगर आप पूरा राउंड में ऐसे देखेंगे ना पूरे गुलाई देखेंगे तो फिर ये शोलाइज की है, तो अभी इस पे हम बेसलाइन बनाएंगे, देखते ना इसको डाल रखी है, जहाँ से जुड़ी होती है, वही से अटेज करेंगे, फिर Vivurnijn ये ट्रीचेंड लेके डबल कुरिशिय का बनाएंगे, फिर एक चायं लेके डबल कुरिशिय बनाएंगे, और जब हम बेसलाइन की कुरिशिय गिनेंगे, इस अटेज को भी की किने ये तिरी चैन जो है ये डबल कुरिशिया की जगह पे है ठीक है फिर एक चैन लेकर डबल कुरिशिया बनाती हुए पहले बेसलाइन तयार कर लेते हैं फिर आगे रेखेंगे और पूरी डिजाइन बनाने के बाद मैं आखरी में इंशाला ये भी बताऊंगे कि आपके बेसलाइन पूरे तयार हो गई यहां पे इसको साथ में लेते हुए एक सो बाइस डबल कुरिशिया की बेसलाइन बनी है ठीक है आप चाहें तो यहां पर भी अटेज कर सकते हैं या तो आप डारेक्ट गैप के अंदर ही अटेज कर सकते हैं ठीक है अब हम दूसरे वाले द दागे को मैंने पीछे की तरफ से लगा लिया है अब इससे अटेज करेंगे फिर वान टू थरी चैन लेकर पहले गैप में डबल कुरिश्या बनाएंगे और साथ में मौती भी लगाएंगे फिर एक चैन लेकर दूसरे में डबल कुरिश्या इस लाइन को हम मौतियों के सा हुआ है इस हम यहां तक आजाते हैं लाइन यहां तक तक भोरी हो गई आप एक चैन लेके भी आपि आपि बना लेंगे फिर यहा पर हम एक लाइन और इसी वाले धागे से बना लेंगे ठीक है इसी तरह से हम बनाते हुए इस लाइन को पूरी कर लेंगे तो यह लाइन पूरी हो गए अब यहाँ पे आखरे में सिंगल कृष्य बना लेंगे अब इस वाले धागे से एक लाइन बना लेंगे वन टू त्री चैन लेके सीधी तरफ से बनाएंगे इस लाइन को फिर एक चैन लेके सारे में डबल कुरिश्य बनाते जाएंगे तो यह लाइन पूरे हो गई इस तरह अब यहां पर हम अटाइज करते हुए अब एक चैन लेके सिंगल कुरिश्य तो यहां पर हम एक चैन लेते हुए नौ गैप में सिंगल कुरिश्य बना लेंगे वन टू थ्री फॉर फाइज सिक्स सेवन एट नाइन अब यहां पर हम एक गैप को छोड़के दूसरे में डबल कुरिश्य बनाएंगे सारी मोती अभी नहीं लगाएंगे वने टू थ्री फॉर फॉर फाइज थिक्स सेवन एट नाइन 10 10 डबल कुरिश्या बनाके अब एक गेव को छोड़के दूसरे में सिंगल कुरिश्या अब ऐसे back side में आएंगे मोतिओं को लगाेंगे 10 दस मोति लगाएंगे पहली डबल कुरिश्या के ऊपर सिंगल कुरिश्या फिर दस लगाएंगे अब जितनी भी डबल कुरिश्या है न सब के उपर सिंगल कुरिश्या बनाते जाना है मूती लगाते हूँ आकरी डबल कुरिश्या के उपर इस तरह से यहां पर दस बाल लग गई है वन टू त्री फोर फाई सिक्स सेवेन एट नाइन टेन दस बर लगाने के बार अब इस पहले वाले गईब में सिंगल कुरिश्या बनाएंगे फिर एक चैन लेते हुए चार गईब में और बना लेंगे लlaw वन तू त्री फॉर फाईव इस अट्यज वाली कुरिशेश को लेते वी पांच यहां पर सिंगल कुरिशया होने चाहिए ठीक है कि अब यहां पर ऐसे सीध्य तरफ आ जाएंगे और यहां पर सिंगल कुरिश्या से अट्यज कर लेंगे फिर one two chain लेके single crochet सब के उपर दो chain single crochet से बनाते जाएंगे यहां तक बनाने के बाद अब यहां पे one two three four five पांच वे में single crochet से attach करेंगे फिर एक chain लेके अब eight gap में बना लेंगे single crochet साथ में इसको लेंगे तो नौ single crochet हमारी यहां पर होनी चाहिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब फिर एक गैप को छोड़के दूसरे में डबल कुरिशिया दस बार बनाएंगे फिर इसी तरह से हम बिलकुल बनाएंगे रिजाइन को जैसे यहां पर बनाएंगे वैसे यहां पर बनाएंगे तो इसी तरह से बनाते हुए हम इस लाइन को पूरी कर लेना है पहले तो इस तरह से यह लाइन पूरी हो गई अब यहां पर हम सिंगल कुरिशिया बनाएंगे फिर इस गैप में सिंगल कुरिशिया बना लेंगे चैन लेते हुए अब जो है यह एक गैप है न इसको छोड़ देंगे और यहां पर डायरिक्ट डबल कुरिशिया बनाएंगे इस तरह की मैंने पहले भी डिजाइने आप लोगों साथ शेयर किये लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा इसकी ऊपर जो है अलग तरीके से बना रही हूँ आप चाहें तो उस तरीके से बना सकते हैं और चाहें तो इस तरीके से भी बना सकते हैं दोनों तरीके से ब आप बनाएंगे बस आपकी डिजाइन अच्छी निकल के आनी चाहिए आप तरीका change कर सकते हैं कोई मुश्किल नहीं है ठीक है is इसमें दो डबल कुरिशया बनाकी अब इस मोद्ची वाले गैप में बनाएंगे दो डबल कुरिशिया अब इस चैन वाले गैप में बनाएंगे दो अब इस मोती वाले में बनाएंगे तो दो चैन वाले गैप में बनाएंगे डबल कुरिशिया दो मोती वाले गैप में बनाएंगे इसी तरह से बनाते हुए हमें यहां तक आ जाना है अगर आप पहली बार चैनल पे आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में जो भी लाइकन है उसको भी प्रेस कर लिया करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालू तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए ठीक है और वीडियो को लाइक कर दिया करें शेयर भी कर दिया करें यहां तक बनाके डबल कुडिशिया अब एक गेप को छोड़ेंगे दूसरे वाले में सिंगल कुडिशिया से अटेच करेंगे इस तरह से यह हमारा फ्लावर बनके त्यार हो जाएगा अब इसमें यहां पर एक गेप को छोड़ेंगे इसमें अटेच करेंगे डबल कुडिशिया से तो इसमें भी हम उसी तरह से बनाएंगे दो दो डबल कुडिशिया करके बनाते जाना है ठीक है इस लाइन को हम इसी तरह से पूरी कर लेते हैं फिर आगे देखते हैं इसकी उपर बॉर्डर बनाएंगे अब आखरी में भी एक गेप को छोड़ के यहां पर सिंगल कुरिश्या से अटेच कर लेंगे अब एक चैन लेके यहां पर सिंगल कुरिश्या बना लेंगे इस तरह से हमारी डिजाइन पूरी तयार हो गई अब इसकी उपर हम बॉर्डर बना लेंगे तो हमारी डिजाइन पूरी तरह से तयार हो जाएगी Back Side में आके बॉर्डर को बनाएंगे दूरस्रे वाले दागे से यहां पर एक पर पर सिंगल कुह है कि नहीं पर पहले वाली डबल कुह है बनाएंगे फिर एक मोती लगाएंगे और इस तरह क्रॉस गैप में सिंगल कुरिश्या बनाएंगे फिर एक कुरिश्या को छोड़के दूसरे पर सिंगल कुरिश्या फिर मोती लगाएंगे उसी तरह से बनाएंगे फिर एक कुरिशिया को छोड़ के दूसरे पिसिंगल कुरिशिया इसी तरह से बॉर्डर को हमें बनाते जाना है अब यहां तक आगे हैं कॉर्डर पर बना लेंगे यहां पर अब हम मोती नहीं लगाएंगे और इस वाली कुरिशिया को छोड़ के यहां पर बीच में जो अटेच है न इसके उपर सिंगल कुरिशिया बनाएंगे अब इसके उपर मोती नहीं लगाएंगे और फिर इस तरफ एक दो कुरिशया को छोड़के तीसरी वाले के उपर अटेश करेंगे इस तरह फिर मोती लगाके बनाएंगे इस तरह फिर एक गेप को छोड़के दूसरे पर सिंगल कुरिशिया फिर मोती लगाते हुए उसी तरह से बनाते जाएंगे एक गेप को छोड़के दूसरे पर सिंगल कुरिशिया तो ठीक है इसी तरह से बनाते हुए मैं अपने पूरे बॉर्डर को तयार कर लेना है तो मैं पूरे border को बना के फिर दिखाते हूं इसका final look इस तरह से देखिए मारी design बनके तयार हो गई है इस पे कितने full बने हैं वो मैं दिखा देती हूं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 साथ full इस पे बने हैं और अगर मान लीजिए कि आपकी sleeves की length इतनी ज़्यादा नहीं है आप कम पहनती हैं इस तरह की इतनी है न तो आपके sleeves पे 5 फूल बनेंगे तो यहां तक नापके देखते हैं यह कितनी इंच की है यहां से लेकि यहां तक देखिए यह साड़े 5 इंच की है नॉर्मली ज़्यादा तर इतने ही पहनते हैं साड़े 5 इंच 5 इंच तक की तो आप क्या कर सकते हैं यह दो फूल कम कर सकते हैं तो कैसे आप कम करेंगे दो फूल एक फूल में जो कुरेशिया आई है 18 कुरेशिया में हमारा एक फूल बनके तयार हुआ है तो आप 18 कुरेशिया कम करेंगे फिर 18 कम करेंगे तो कितना हुआ 36 मतलब कि 36 कुरेशिया आप जब बेस लाइन बनाएंगे कम कर देंगे तो जाके आपके जो है 5 फूल की डिजाइन बनके तयार होगी जैसे कि इस पे बेस लाइन मेंने बनाई थी ना 122 122 कुरेशिया मैंने बनाई थी इस पे आप जब बनाएंगे इतनी लेंट वाली असलीड से तो आप बना लिजिए 86 कुरेशिया की बेस लाइन तो आपके इतने 5 फूल आ जाएंगे तो अगर आप लोगों को डिजाइन वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए इंशाला फिर मिलते हैं इसी किसी प्यार इसी डिजाइन के साथ तब तक के लिए अला हाफीज